स्वागत है आप सभी का अपने YouTube channel Ranka English पे। आज हम लोग रोज रोज बोले जाने वाले अंग्रेजी वाक्य देखेंगे जिनमें could का प्रयोग सीखेंगे। Could का यूज हम लोग कहाँ पे करते हैं, could का यूज कैसे करते हैं, आइए समझते हैं। सबसे पहले रोज बोले जाने वाक्यों में पहला वाक्य है हमारा, क्या आप मुझे वह किताब दे सकती हैं। अब could का एक सवाल आता है कि could use हम लोग करते हैं पॉसिबिलिटी, संभावना या पोलाइटनेस दिखाने के लिए। कैन की तुलना में ज़्यादा पोलाइटनेस दिखाने के लिए हम लोग could का यूज करते हैं। वैसे could का यूज पास्ट फॉर्म में होता है, प्रेजेंट फॉर्म में नहीं, लेकिन कभी कभी पोलाइटनेस दिखाने के लिए कैन की तुलना से ज़्यादा could का यूज करते हैं। जैसे कि can you give me that book होता तो आप उसमें थोड़ा ज़्यादा नहीं मांगते हैं, पोलाइटनेस नहीं दिखाते हैं, लेकिन could का यूज करने से लगता है कि आप कुछ ज़्यादा ही पोलाइट होकर मांग रहे हैं, इसलिए could का यूज किया जाता है। तो क्या आप मुझे वह किताब दे सकते हैं, यानी कि could you give me that book. That book यानी वह किताब, तो could you give me, क्या आप दे सकते हैं मुझे वह किताब, ऐसे बोल सकते हैं। या क्या आप मुझे वह किताब दे सकते हैं, could you give me that book, that book. आइए नेक्स्ट सेंटेंस की ओर चलते हैं। यह शाम को बारिश हो सकती है, यह शाम को बारिश हो सकती है, संभावना लगाई जा रही है, लेकिन ज़रूरी नहीं कि हो ही, ठीक है, एक संभावना, ठीक है। लेकिन अगर कैन की यूज होता तो उसमें 100% बारिश होना ही था कि आज बारिश हो सकती है, ठीक है, लेकिन 100% नहीं था उसमें भी, लेकिन ये उससे थोड़ा कम लेस सर्टेन है, यानी इसमें निश्चित नहीं है कि होगी ही, इसलिए could का यूज हम लोग ऐसे भी करते हैं। It could rain this evening, this evening यानी यह शाम को, ठीक है, it could rain यानी कि बारिश हो सकती है, बारिश हो सकती है यानी it could rain, this evening यानी यह शाम को। आइए नेक्स्ट सेंटेंस की ओर चलते हैं। जैसे कि जब मैं बच्चा था मैं बहुत तेज़ दौड़ सकता था, इसमें हम लोग could का यूज करते हैं पास्ट फॉर्म में। जैसे कि जब मैं बच्चा था, जब जब यानी when, I was child, I was child यानी जब मैं बच्चा था, मैं बच्चा था यानी I was a child. मैं बहुत तेज़ दौड़ सकता था, मैं बहुत तेज़ दौड़ सकता हूँ नहीं था, I could run very fast. Could का अर्थ होता है पास्ट फॉर्म में था भी, ठीक है, सकता था यानी could, ऐसे ही समझना होगा, तो आप ऐसे समझ सकते हैं। इसी के साथ नेक्स्ट सेंटेंस की ओर चलेंगे। जैसे कि क्या मैं जल्दी जा सकता हूँ, एक इंट्रोगेटिव सेंटेंस है, लेकिन इसमें पोलाइटनेस के साथ पूछा जा रहा है। Can I leave early नहीं, could I leave early, ज़्यादा पोलाइटनेस दिखाने के लिए इसका यूज होता है, आप समझ चुके होंगे। तो could I leave early या क्या मैं जल्दी जा सकता हूँ। आइए नेक्स्ट सेंटेंस की ओर चलते हैं। जैसे कि वह लाइब्रेरी में हो सकती है, एक संभावना लगाया जा रहा है। तो she could be यानी होना, बी का अर्थ है होना, इस बात को समझे। तो she could be in the library यानी लाइब्रेरी में होना हो सकती है। तो she could be in the library, वह लाइब्रेरी में हो सकती है। इस प्रकार से हम लोग ऐसे could का यूज को समझते हैं। अगर आपको ऐसे वीडियो अच्छे लगे हों तो आप चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कर सकते हैं और अन्य लोगों तक पहुंचा सकते हैं। हमने इसमें could के यूज को देखा, जैसे क्या आप मुझे वह किताब दे सकते हैं, could you give me that book. यह शाम को बारिश हो सकती है, it could rain this evening. जब मैं बच्चा था तो मैं बहुत तेज़ दौड़ सकता था, when I was a child I could run very fast. क्या मैं जल्दी जा सकता हूँ, could I leave early. वह लाइब्रेरी में हो सकती है, so could be in the library. Comment box में जाकर जय हिंद जरूर लिखें और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर ज़रूर करें।